दिल्ली से देहरादून के बीच इकोनॉमिक कॉरिडोर का निर्माण होने जा रहा है। इस एक्सप्रेस-वे के लिए केंद्र सरकार की तरफ से सैद्धांतिक मंजूरी मिल चुकी है। माना यह जा रहा है कि एक्सप्रेस-वे उत्तराखंड के आर्थिक विकास में मील का पत्थर साबित होगा। इस कॉरिडोर के बन जाने से दिल्ली दून की दूरी 206 किलोमीटर रह जाएगी। एक्सप्रेस-वे का निर्माण काम चार चरण में पूरा होगा। पहले चरण में दिल्ली के अक्षरधाम मंदिर से ईस्टर्न पेरिफेरल तक काम होगा। दूसरा पेरिफेरल जंक्शन से सहारनपुर तक काम होगा। तीसरा सहारनपुर बाईपास से गणेशपुर तक का काम और चौथा चरण गणेशपुर से देहरादून तक रोड का निर्माण। तो ये रूट कैसा होगा, इसका मैप तो बनकर तैयार है, सैद्धांतिक मंजूरी मिल गई है, लेकिन मूर्त रूप कब दिया जाएगा, जमीन पर कब से एक्टिवेट होता है, इसका इंतजार है। इस मुद्दे पर एनएचएआई के चेयरमैन सुखबीर सिंह संधू से बातचीत की हमारे ब्यूरो चीफ अजित सिंह राठी ने।
साथ बातचीत करने के लिए हैं एनएचएआई के चेयरमैन सुखबीर सिंह संधू साहब। कुछ नेशनल के प्रोजेक्ट हैं, उन पर बात करते हैं। संधू साहब, आपका स्वागत है। आज आप देहरादून थे, मुख्यमंत्री जी से और मुख्य सचिव से मुलाकात हुई है। कोई मेगा प्रोजेक्ट है अक्षरधाम से देहरादून को जोड़ने वाला, उसके बारे में थोड़ा सा आप तफसील से बता दीजिए।
जी, हमारा एक अभी हमने प्रस्ताव बनाया है कि देहरादून की इकॉनमी को बढ़ावा देने के लिए और पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए देहरादून से दिल्ली अगर ट्रैवल टाइम कम हो जाए तो इसका बहुत फ़ायदा होगा। तो अभी प्रस्ताव है हमारा अक्षरधाम दिल्ली से ईस्टर्न पेरिफेरल वे और उसके आगे देहरादून तक एक नई सड़क का, और ये अलाइनमेंट वगैरह हमने अपनी तरफ से पूरी बना ली है। और आज हम आए थे माननीय मुख्यमंत्री जी से और मुख्य सचिव से बात हुई, कुछ क्लियरेंस, क्योंकि जहाँ फॉरेस्ट है बीच में वाइल्ड लाइफ भी थोड़ा बढ़ रहा है, और जल्दी क्लियरेंस हो जाए तो ये सड़क बन जाएगी। इसका ये फ़ायदा होगा कि दिल्ली से आप देहरादून और देहरादून से दिल्ली आप दो घंटे में पहुंच जाएंगे, करीब सौ की एवरेज से आपकी स्पीड से आप ट्रैवल कर पाएंगे।
ये अभी आपने इसको टेंटेटिव कुछ देखा होगा कि कितनी इसकी लागत होगी और कितना इसमें समय लग सकता है, सारी चीज़ें एक बार तय हो जाने के बाद।
लागत इसकी करीब बारह से पंद्रह हज़ार करोड़ रुपया है और उसकी एनएचएआई ने प्रोविज़न कर रखी है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। और जिस दिन हमें क्लियरेंस मिल जाएगी, हमारे टेंडर डॉक्यूमेंट भी तैयार हो रहे हैं, बस क्योंकि फॉरेस्ट और वाइल्ड लाइफ की क्लियरेंस में थोड़ा कभी-कभी समय लग जाता है। जिस दिन ये क्लियरेंस मिल जाएगी हमें दो और दो से ढाई साल में ये सड़क चालू हो जाएगी।
तो अभी मुख्यमंत्री जी से जैसे आपकी मुलाकात हुई है तो उनका क्या रिस्पॉन्स है, किस तरह से वो मदद कर सकेंगे और कितनी जल्दी?
ये प्रोजेक्ट ऐसा है, कोई भी जो इसको सुनेगा और ख़ास करके उत्तराखंड प्रदेश से जो संबंधित है वो तो सभी चाहेंगे ही कि जल्दी हो जाए। उनका बहुत ही अच्छा रिस्पांस था और उन्होंने पूरा कहा कि जो भी स्टेट से और इवन यूपी से भी जो क्लियरेंसेस चाहिए उनको भी वो माननीय मुख्यमंत्री यूपी से भी बात करेंगे और जल्दी क्लियरेंस दिलाने का उन्होंने पूरा आश्वासन भी दिया है और कार्रवाई भी शुरू कर दी है।
ये जो प्रोजेक्ट है चेयरमैन साहब, ये जो बागपत दिल्ली सहारनपुर हाईवे है और एक दिल्ली मेरठ मुजफ्फरनगर एन एच फिफ्टी एट, इससे थोड़ा सा किस तरह से अलग होगा ये?
ये ईस्टर्न पेरिफेरल वे से सहारनपुर तक तो बिल्कुल नई अलाइनमेंट है, ये नई सड़क होगी, बिल्कुल पुरानी सड़कें नहीं हैं और इसमें एक्सेस कंट्रोल होगा। मींस के कोई इसमें जैसे गाय वगैरह कोई आ जाती हैं, जो ऐसे ट्रैफिक कोई ट्रैक्टर से सडनली आ जाता है, एक्सीडेंट हो जाता है, जिसके कारण आपको ध्यान से चलना पड़ता है, आप ज़्यादा स्पीड से नहीं चला सकते एक्सीडेंट के डर से। तो इसमें पूरी एक्सेस कंट्रोल्ड होगी, आप 100 120 की स्पीड पे चल पाएंगे, कहीं ब्रेक लगाने की ज़रूरत नहीं।
अभी देश में ऐसा कोई बड़ा मेगा प्रोजेक्ट जिस तरह से आपने अक्षरधाम से देहरादून के बीच में बताया, कोई दूसरी एक बड़ी महत्वाकांक्षी कोई योजना किस तरह?
काफ़ी सड़कें हमने करीब 22 सड़कें नई प्लान की हैं। जैसे दिल्ली से बम्बे एक बिल्कुल नई सड़क बन रही है, लगभग अस्सी हज़ार करोड़ से एक लाख करोड़ की लागत आने की संभावना है। उसकी काफ़ी जगह भी एक्वायर हो गई है और कई पैकेज में काम कंस्ट्रक्शन का काम भी चल रहा है। इसी तरह अमर दिल्ली से कटरा वैष्णो देवी के लिए भी एक नई सड़क प्रपोज़ की गई है और उससे भी दिल्ली से आप छः घंटे साढ़े छः घंटे में वैष्णो देवी कटरा जा पाएंगे।
धन्यवाद आपका। और हमारे साथ थे चेयरमैन एनएचएआई सुखबीर सिंह संधू। उन्होंने तमाम प्रोजेक्ट्स पर चर्चा की और हमारे लिए खास ये है कि अक्षरधाम से देहरादून का जो एक मेगा प्रोजेक्ट जिसके बारे में उन्होंने बताया है, वो एक कल्पना साकार होने होने जैसी बात होगी। कैमरामैन क्रिस्टोफर लॉरेंस के साथ देहरादून से ABP Ganga के लिए अजीत सिंह राठी।